जय हैं दोस्तों भारती करशी अनुसंद्धान यानि की इंडियन एक्रिकल्चर रिसर्च इंस्टिटूट ने दस्वी पास सभी मेल फीमेल के लिए बहुत ही अच्छी जॉब निकाली हुई है काफी 641 बैकेंसी निकाली हुई है सबसे पहले बता दे कई लोगों को यह दिक्कत होती कहां से कैसे निकाले तो जब आप इनकी वेबसाइट में जाओगे वैसे तो मैं लिंक डिस्कॉप्शन में दे देता हूं लेकिन कोई लिंक नहीं जा पाता है डिस्कॉप्शन नहीं खोल पाता है तो उसके लिए बता दे कि भारती अनुसंदान की इसकी वेबसाइट में जाएंगे वेबसाइट का मैं आगे बताऊंगा क्या है जैसे ये खुलेगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले या तो आप रिक्रूपमेंट सेल में जाएं इसके बाद टेक्निकल टीवन में क्लिक करेंगे तो आपको वेबसाइट खुल जाएगी तो आपको क्या करना है इसी में आपको इधर जाके वेबसाइट की इसमें खोड़ लेना है ये नोटिफिकेशन है जैसे नोटिफिकेशन खुलेगा इसमें आप पूरी डिटेल दे सकते हैं अब इसके बारे में बताते हैं क्या notification में दिया है तो शुरू करें उससे पहले बता दें कि हमारे चैनल में रोजगार से संबंदित वीडियो मिलते रहते हैं चैनल सब्स्राइब कर लें क्योंकि आगे भी ऐसा ही jobs related वीडियो मिलने वाले है टेंथ पास के लिए जो भारती क्रस्य अंसंदान ने बैकेंसी निकाली हुई है job location आल इंडिया होगा इसका main headquarters नई दिल ली है और इंडिया के किसी भी कोड़ने से कोई विवेक्ति अपलाई कर सकता है शुरू करें इसमें दिया है recruitment technician T1 टीवन के लिए है पोस्ट है चारसो छैसो एक्क्तालिस पोस्ट है तो जो इसमें बैकेंसी निकाली गई है इसमें एक चीज़ बता दे important date की बात कर लें कि कब से farm भरे जाएंगे तो farm online भरने की date है 18 दिसंबर 2021 starting date और जो farm भरने की last date है 10 जनवरी 2022 तक farm भर सकते है और फीज जमा करने की 10 जनवरी 2022 है फीज 10 जनवरी 2022 तक जमा होगी इसके बाद जो exam होंगे वो फरवरी में होंगे तो फरवरी में exam जब होंगे उसके notification आएगा तब उसका detail बता देंगे कब आना है उसका देख लेंगे इसके बाद online farm computer based test होगा online farm भरे जाएंगे वेकेंसी डिटेल देख लेकते हैं बहुत अई काफी अच्छी मात्रा मेकेंसी निकली 641 वेकेंसी है टोटल और जिसमें की unresolved 286 है 286 वेकेंसी EWS की 61 वेकेंसी SC की 93 वेकेंसी ST की 68 वेकेंसी OBC की 133 वेकेंसी एक सर्विसमेन की 8 वेकेंसी है जिसमें resolution person disabled person की 6 अलग से वेकेंसी है और इसके बाद बाकी जो disabled है उनको पता है किस category में disabled मानने होते हैं ये वेकेंसी detail होगे इसके बाद salary की हम बात कर लें salary काफी बड़ी मात्रा में है तो salary grade level 3 की मिलेगी वो आगे बात करेंगे इसके पहले बात कर लेते हैं qualification requirement क्या होगी जब आप firm भरेंगे तो सिर्फ और सिर्फ 10th pass मांगा गया है किसी भी recognize board या institute से और इसमें एक चीद दिया है कि अगर जिसके 59% mark है उसको 60% के level में माना जाएगा उसका percentage आगे पिछे देख कर लिया जाता है अगर जिसके 45% से कम है तो उसको 45 से माना जाएगा तो इसमें कोई percentage नहीं दिया सिर्फ 10th pass होना जरूरी है यह mark का दिया है कि calculate करके total कर लिया जाता है mark इसके बास एक चीद और लेगता है exam nation cities आल इंडिया में सब जेगे रहेंगी आपको 5 सेलेक्ट करनी है कि कोई examination जहां आपको आएगा पांच जगह सेलेक्ट करनी exam देने के लिए आपको जब फार्म भरोगे एज लिमिट की बात कर ले एज लिमिट कितनी चाहिए तो एज 18 years से 30 years तक चाहिए लेकिन age relaxation है SCST को आपको पता है 5 साल होता है OBC को 3 साल होता है और एक सर्विसमेन को सर्विस प्लस 3 years age relaxation दिया जाता है इसके बाद और बात कर लेते हैं जो maximum age 58 years दिया हुआ है 58 years से ज्यादा नहीं होनी चाहिए क्योंकि disabled candidate को काफी age relaxation दी जाती है एक सर्विसमेन को काफी दी जाती है तो 58 years से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और एक चीज़ देख लेते जो PWD candidate आते हैं उनको 40% disabled होंगे उन्हीं को PWD का दरजा दिया जाएगा और उनकी certificate उनका होना जरूरी है एक सर्विसमेन candidate जो भी होंगे उनको अपना concerned document प्रोडूस करना पड़ेगा जब फार्म भरेंगे एक सर्विसमेन जितने भी गंडिडेट है इंटर्व्यू वेरिफिकेशन के टाइम पर आपको डाक्मेट ले जाने है इसके बाद और देख लेते हैं बाकी इसमें जो एक सर्विसमेन के बारें काफी चीख दिया हुआ तो एक सर्विसमेन जरूर अप्लाई करें कम लोग करते हैं तो एक सर्विस्में ऐसे मोखा छोडए नग्याक्या यह लिए रिफेन्स पर्सीनल सार्टिफिकेट इसके बाद अंडर टैटिविकेट्ट जो आप रिटार होते तहां मिलती है डिस्चार्ज सार्टिफिकेट्ट आपको ले जानी है और में है फ्रॉस वोमेन, SCST, एक सर्विसमेन को सिर्फ और सिर्फ तीन सो रुपए पेड़ करनी है काफी कम मात्रा में फी से जरूर अपलाई करें एक सर्विसमेन इसके बाद बांकी इसमें डिटेल फार्म कैसे बरना है एक्जामनेशन क्या-क्या होगा, प्रोसीजर 100 नंबर का एक्जाम होता हुगो पूरा इसमें नोटिफिकेशन में दिया, इसका लिंक में डिस्कसिन में दे दूगा उसके थूँ आप भर लें इसके बाद कैसे अप्लाई करना है, इनकी वेबसाइट में जाके आप अप्लाई कर सकते हैं इसका भी लिंक मैं डिस्कसिन में दे दूगा नहीं तो मैंने दिखाया है कैसे आपको जाना है उसके थूट अप्लाई करना है पूरे step इसमें दिये हुए हैं कैसे apply करना है नहीं तो आप जंड सेवा केंड से भी apply कर सकते हैं जाके उधर apply कर सकते हैं डाकुमेंट लेके जाना पड़ेगा और apply कर ले ये था क्रसी अंसंदार ने जो वैकेंसी दिका ली है काफी अच्छी मात्रा में है और सिर्क 10th pass है